नमस्कार, Bharat Express UP में आपका स्वागत है। मैं हूं HARI SHANKar KUMar. राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग करने वाले समाजवादी पार्टी के 7 विधायकों में से 5 ऊंची जातियों के थे। इनमें से 3 ब्राह्मण तो 2 ठाकुर थे। अब लोकसभा चुनाव से पहले अखिलेश यादव जातियों के इस पेच से कैसे निकल पाएंगे, हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव मुश्किल में फंस गए हैं। ओबीसी, दलितों और अल्पसंख्यकों पर उनकी रणनीति का उल्टा असर हुआ है और ऊंची जातीय और पीडीए वर्गों ने उन पर तीखे हमले किए हैं। हाल के राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग करने वाले सपा के 7 विधायकों में से 5 ऊंची जाति के थे। उनमें से 3 ब्राह्मण, 2 ठाकुर थे। उनकी शिकायत थी कि समाजवादी पार्टी में समावेशिता की नीति छोड़ दी है। ब्राह्मण विधायकों में से एक ने कहा, पीडीए हमारे लिए कोई जगह नहीं छोड़ता। जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य ने सनातन धर्म की आलोचना की और अखिलेश यादव ने इस मुद्दे पर चुप्पी साधे रखी, उससे पता चलता है कि उन्होंने मौर्य की आलोचना को अपनी सहमति दे दी। पार्टी लाइन के खिलाफ जाकर गुरुवार को अयोध्या में राम मंदिर का दौरा करने वाले विधायकों में से एक मनोज पांडे ने कहा, अधिकांश विधायक मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाले प्रतिनिधि मंडल के साथ अयोध्या जाना चाहते थे। हमें लगा कि मंदिर का दौरा पार्टी लाइन से ऊपर होना चाहिए, लेकिन हमारे नेताओं ने न जाने का फैसला किया और हमें इसका पालन करना पड़ा। ऊंची जाति के विधायकों के साथ ही ओबीसी नेता भी पीडीए के फार्मूले पर सवाल उठा रहे हैं। पार्टी विधायक पल्लवी पटेल ने राज्यसभा के लिए उम्मीदवारों के चयन की आलोचना की और कहा, जया बच्चन और आलोक रंजन जैसे उम्मीदवारों के चयन में पीडीए कहां है। बाद में वो मान गई, लेकिन उन्होंने अपना वोट दलित रामजी लाल सुमन को दिया। स्वामी प्रसाद मौर्य ने सपा छोड़ने के बाद भी कहा कि सपा सही मायनों में पीडीए का पालन नहीं कर रही है। उन्होंने कहा कि अखिलेश समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता के रास्ते से भटक गए हैं। सपा के पूर्व सहयोगी सुबह सपा के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर बार बार अखिलेश की आलोचना करते रहे हैं और उन पर पीडीए के फार्मूले को महज नारे के रूप में इस्तेमाल करने का आरोप लगाते रहे हैं। पूर्व सांसद सलीम शेरवानी ने भी अखिलेश पर राज्यसभा के लिए उम्मीदवारों के चयन में मुसलमानों की अनदेखी का आरोप लगाते हुए उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी। पूर्व मंत्री आबिद रजा ने भी इसी आधार पर इस्तीफा दे दिया था। लोकसभा चुनाव के पहले ऊंची जातियों, ओबीसी और मुस्लिम नेताओं द्वारा उनका साथ छोड़ने के बाद अब उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव को एक कठिन चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ उन्हें अपनी पार्टी की एकता को बनाए रखने के लिए और दूसरी तरफ अपनी नीतियों के प्रति अपने मतदाताओं के विश्वास को बनाए रखने के लिए कार्य करने की जरूरत है। इसके लिए राजनीतिक कौशल की आवश्यकता है। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।